फोन लेते टाइम मेरे हिसाब से दो बात का ख्याल सबको रखना चाहिए। एक तो यार आपके बटुए में कितना रुपया है, दूसरा कौन सी चीज की आपको नीड है, क्योंकि एक बार आपने ब्रांड को पैसा दे दिया उसके बाद आपकी कोई नहीं सुनेगा। यदि आपका बजट है तीस हजार रुपए, आज मैं आपको पांच ऐसे फोन बताऊंगा जो मेरे हिसाब से काफी ज्यादा धुरंधर है। हर एक फोन में कुछ अच्छा होता है, कुछ खराब होता है, उसकी भी हम चर्चा करेंगे। चैनल में पहली बार पधारे हैं, अभी तक आपने चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब, यार सब्सक्राइब तो बनता है। और इस वीडियो में कम से कम 1500 लाइक आ जाएंगे ना तो काफी ज्यादा मजा आ जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं पांचवें नंबर के फोन की, जिनको यार सुंदर फोन लेना है, वीवो से काफी ज्यादा प्यार है, आप जा सकते हैं वीवो के V29 की तरफ। अब तो यार V30 भी आने वाला है। यहां पर जो आपको प्रोसेसर मिलता है वो यार नया तो नहीं है, स्नैपड्रैगन का 778G। यदि आपको पुराने वाले प्रोसेसर से कोई भी दिक्कत नहीं है तो भैया परफॉर्मेंस आपको डिसेंट लगेगी, लेकिन और जो चीजें भी लेना वो बहुत ही कमाल की है। जैसे 50 मेगापिक्सल का कैमरा आपको काफी अच्छी वाली फोटो दे देगा, चाहे आप दिन में फोटो ले, चाहे आप रात में फोटो ले, चाहे तो अपनी सेल्फी निकाले, क्योंकि 50 मेगापिक्सल का ही आपको सेल्फी कैमरा मिलता है। मतलब फोटो के मामले में वीवो का V29 बहुत ही गजब का डिवाइस है। बिल्ड क्वालिटी में भी कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है, बहुत ही लाइट वेट वाला फोन है, बहुत ही पतला दुबला वाला है। और जो मेरे पास कलर है ये मुझे बहुत पसंद आ रहा है। 1.5K का कर्व वाला एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, आउटडोर की जो विजिबिलिटी है ये भी सही है। बैटरी तनिक सी छोटी वाली है 4600 एमएच की, लेकिन किसी तरह आपका एक दिन चल जाएगा। बॉक्स के अंदर जो चार्जर है वो है 80 वॉट का, फटाफट आपका फोन चार्ज हो जाएगा। आज की डेट में मैक्सिमम फोनों में इधर उधर वाली एप्लीकेशन आपको देखने को मिलती है, तो भैया ये चीजें केवल इस फोन में ही लागू नहीं होती है। जिनको वीवो का सुंदर फोन लेना है, अच्छा कैमरे वाला फोन चाहते हैं, आप जाइए वीवो के V29 की तरफ। यहां पर क्या प्रोज है क्या कौन सा है अब आपके सामने है। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर के फोन की। यहां पर है बहुत ही कमाल का नया वाला डिवाइस, सुंदरता के मामले में भी यार ये फोन आपको निराश नहीं करेगा। और ये है रियलमी का 12 प्रो प्लस। बैक में वीगन लेदर मिलता है, जो लाइन वाइन बनी है ना बीच की तरफ, ये बहुत ज्यादा सुंदर लगती है। वीगन लेदर की एक खास बात होती है भाई, आप बिना बैक कवर के फोन को यूज करेंगे आपको काफी प्रीमियम फील होगा। कैमरे का जो मॉड्यूल है ये भी काफी ज्यादा सुंदर है। बस यार बैक कवर लगा के ही फोन को यूज करिएगा, क्योंकि तनिक सा बाहर है। कैमरे के डिपार्टमेंट में भी यार रियलमी वालों ने कोई भी कमी नहीं छोड़ी है। यहां पर 2 मेगापिक्सल का कोई भी खेला नहीं है, पेरिस्कोप लेंस भी मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का सोनी का आईमैक्स 890 वाला यार आपको कैमरा मिलता है, जो आपको काफी कमाल की फोटो दे देगा। 120x तक की भी आप फोटो को क्लिक कर पाएंगे। OIS का आपको सपोर्ट मिल जाता है। आगे की तरफ 120 हर्ट्ज का कर्व वाला एमोलेड डिस्प्ले है। डिस्प्ले में कोई कमी नहीं है, सही है। वैसे रियलमी वालों ने बहुत सारे फोनों में ऐसा ही डिस्प्ले दिया है, मतलब सुंदर फोन बहुत है रियलमी का ये वाला। बैटरी है 5000 एमएच की, बॉक्स के अंदर 67 वॉट का आपको चार्जर मिलता है। यूआई में इधर उधर वाली एप्लीकेशन है, लेकिन बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉइड के वर्जन के साथ आया है, मतलब 14। अगले दो एंड्रॉइड के वर्जन आपको और मिलेंगे, तीन साल का सिक्योरिटी पैच। प्रोसेसर जो है वो है स्नैपड्रैगन का सेवन एस जेन टू। ये जो प्रोसेसर है 2024 में बहुत सारे फोनों में आने वाला है। वैसे आपको याद है पोको का X6, वहां पर भी यही वाला प्रोसेसर है। यदि आपको अच्छा कैमरे वाला फोन लेना है तो आप जा सकते हैं Realme के 12 Pro Plus की तरफ। डिजाइन में भी कोई कमी नहीं है। यहाँ पर क्या प्रोज है क्या कॉन्स है अब आपके सामने है। थर्ड नंबर में है Redmi Note 13 Pro Plus। ऐसा लग रहा है Redmi वालों ने इस फोन को ऑफलाइन मार्केट के लिए बनाया है। भाई क्या डिजाइन दिया है, देखने में काफी कमाल का है ये वाला डिवाइस। वीगन लेदर वाला फोन मुझे काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। धोखे से आपका फोन गिर भी गया ना तब भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि विक्टस वाली प्रोटेक्शन है, IP68 के साथ आता है, मतलब आप अपने फोन को नहला भी सकते हैं। डिस्प्ले बहुत ही कमाल का है, अंडर 30 के 1.5 के का एमोलेड वाला डिस्प्ले है। आउटडोर की ब्राइटनेस 1800 निट्स की है, चाहे जितनी भी यार हार्श सनलाइट होगी ना, डिस्प्ले को देखने में आपको तनिक सा प्रॉब्लम नहीं होगा। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का नहीं, मीडियाटेक का डिमेंसिटी 7200 अल्ट्रा एडिशन। इधर उधर वाली एप्लीकेशन यहां पर भी आपको मिलेगी, लेकिन आईआर ब्लास्टर बहुत ही अच्छी वाली चीज है। अभी यार ये फोन इंडिया में लॉन्च हुआ है, लेकिन एंड्रॉइड 13 के साथ आया है। बट इन्होंने ये भी वादा किया है तीन एंड्रॉइड के वर्जन आपको और दिए जाएंगे, चार साल का सिक्योरिटी पैच, कैमरा है 200 मेगापिक्सल का, OIS का आपको सपोर्ट मिलता है। मेरे हिसाब से कैमरे में भी यार ये फोन आपको निराश नहीं करने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है 120 वॉट का आपको चार्जर मिला है बॉक्स के अंदर पांच हजार एमएच की बैटरी के साथ। यहां पर क्या प्रोज है क्या कॉन्स है अब आपके सामने है। आप बताओ Redmi का Note 13 Pro bye करना चाहिए या हम उठा ले Redmi Note 13 Pro Plus। अब बात करते हैं दो नंबर के फोन की। यदि आपको तगड़ी वाली परफॉर्मेंस लेनी है तो आप जाइए पोको के X6 Pro की तरफ। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है MediaTek Dimensity 8300 ultra edition. भैया जिस प्राइस ब्रैकेट में ये फोन मिलता है ना बैंक ऑफर के बाद, उसके हिसाब से बहुत ही पावरफुल वाला प्रोसेसर है। ना तो फोन थ्रोटल होता है, बेंचमार्क स्कोर भी बहुत ज्यादा है। बैटरी है पांच हजार एमएच की, बॉक्स के अंदर जो चार्जर है वो है 67 वॉट का। बैटरी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है। अभी जितने भी फोन Xiaomi वालों ने लॉन्च करे, चाहे वो Redmi का Note 13 Pro हो, चाहे Redmi का Note 13 Pro Plus हो, चाहे तो पोको का X6 हो और या तो X6 Pro हो, इन सभी फोनों में 1.5K का AMOLED display मिलता है। मतलब डिस्प्ले में इस बार Xiaomi वाले विशेष ध्यान दे रहे हैं। यहां पर गोरिल्ला ग्लास 5 की आपको प्रोटेक्शन मिल रही है। आउटडोर की ब्राइटनेस है 1800 निट्स की, फ्लैट वाला डिस्प्ले है, लेकिन बैक में वीगन लेदर मिल रहा है। कैमरा है चौसठ मेगापिक्सल का, फोटो भी यार आपको ये फोन सही निकाल के दे देगा। OIS का सपोर्ट मिलता है। लेकिन कमाल की बात यह है एंड्रॉइड 14 के साथ आया है, हाइपर OS है। तीन एंड्रॉइड के वर्जन आपको और मिलेंगे, चार साल का सिक्योरिटी पैच। बस यार अपडेट समय समय पे आने चाहिए, कोई भी ग्लिच रहे ना, तभी बजाएगा। यदि आपको पोको का फोन लेना है ना तो आप जा सकते हैं पोको के X6 Pro की तरफ। यहां पर क्या प्रोज है क्या कॉन्स है अब आपके सामने है। नंबर वन में है iQOO Neo 7 Pro। वैसे मेरे पास तो यार 9 Pro भी आ चुका है और उस फोन का जो प्राइस होगा वो Neo 7 Pro से ज्यादा पक्का होने वाला है और हो सकता है ये फोन आपको यार और भी अच्छे डिस्काउंट में देखने को मिल जाए। यहां पर जो प्रोसेसर है ये वही वाला है जो वन प्लस के 11R में मिलता है, मतलब स्नैपड्रैगन का 8 प्लस जेन 1। परफॉर्मेंस में कोई भी इशू नहीं है, अच्छा खासा यार प्रोसेसर है। बैटरी है पांच हजार एम एच की, बॉक्स के अंदर 120 वॉट का आपको चार्जर मिलता है जो आपके फोन को फटाफट चार्ज कर देगा। डिस्प्ले है 120 हर्ट्ज का एमोलेड वाला, आउटडोर में यार विजिबिलिटी ठीक है, वीगन लेदर के साथ आता है। 50 मेगापिक्सल का आपको कैमरा मिल जाता है जिससे आप अच्छी वाली फोटो भी निकाल पाएंगे। OIS के साथ आता है, सॉफ्टवेयर में भी कोई ग्लिच नहीं है। यदि आपको तगड़ी परफॉर्मेंस लेनी है तो आप जा सकते हैं iQOO Neo 7 Pro की तरफ। यहां पर क्या प्रोज है क्या कॉन्स है अब आपके सामने है। अब मैं आपको खुल के बताता हूं कौन सा फोन किन लोगों के लिए है। अच्छा कैमरा चाहते हैं आप जाइए Realme के 12 Pro Plus की तरफ, या तो Vivo का V29 है। तगड़ी परफॉर्मेंस आपको चाहिए तो भाई आपको जाना चाहिए पोको के X6 Pro की तरफ, या आप बाय करें iQOO का Neo 7 Pro। Display काफी सुंदर हो, IP68 के साथ फोन होना चाहिए, बैक का डिजाइन भी यार कमाल का मिल जाए तो आपके पास है Redmi Note 13 Pro Plus। अब आप बताओ आपको क्या लगता है इनमें से कौन सा फोन काफी ज्यादा धुरंधर है? आपके दिमाग में कोई और फोन होना उसके बारे में यार आप नीचे कमेंट करके ही वीडियो से जाइएगा। अभी भी आपके दिमाग में कोई डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं वो भी आप बिंदास पूछ सकते हैं। बस यार जाते जाते यही कहूंगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चमचमाते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।